सुबह की भागम भाग में ना समझ में आए कि नाश्ते में रोज़ क्या नया बनाए तो बनाइए झटपट से ये टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। नमस्ते दोस्तों, Budget Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बिना देर किए अपनी recipe शुरू करते हैं। recipe शुरू करने से पहले आप लोगों से प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें। तो यहाँ पर मैंने एक कप यहाँ या एक गिलास छाछ ले लिया हुआ है, कहीं कहीं ताक भी बोला जाता है। स्वाद अनुसार नमक डाला, जीरा, गरम मसाला, हल्दी और वन फोर चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और बारीक कटी हुई एक प्याज इसमें ऐड कर दिया है। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ऐड किया हुआ है। मिर्च कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। बारीक कटी हुई धनिया धनिया और मेथी, पालक जो भी हरी सब्जी है इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ में मैंने एक चम्मच यहाँ पर सफ़ेद तिल डाला है, लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है और अच्छे से सारी चीज़ों को मिला देना है। और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक सीक्रेट चीज़। यहाँ पर मैं दो चम्मच पोहा ले रही हूँ। पोहा की जगह आप थोड़ा सा चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिलाकर हम रखेंगे थोड़ा सा रेस्ट के लिए दस मिनट के लिए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, इसे थोड़ा सा चला लेंगे और ऐड करेंगे यहाँ पर गेहूँ का आटा, या गेहूँ के आटे की जगह आप ज्वार बाजरे का भी आटा इसमें थोड़ा और हेल्दी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। पर अगर छाछ ना हो तो आप दही डालकर भी बना सकते हैं या पानी में भी बना सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी दही या छाछ लें और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें। आटे को इसमें गूँथ लें, थोड़ा-थोड़ा आटा डालेंगे जितनी इसकी ज़रूरत के हिसाब से आप आटे को गूँथ लें। जैसे नॉर्मली हम आटा गूँथते हैं वैसे ही हमें गूँथ के ले लेना है। थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे अच्छे से एक बार फिर थोड़ा सा गूँथ लेंगे। देखा आपने, बहुत झटपट से ये बन जाता है। और कई बार होता है कि बहुत देर हो रही है और झटपट से हस्बैंड या बच्चों के लिए नाश्ते में क्या बनाए, तो इस तरीके से आप मिनटों में ही बनाकर इसे तैयार कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसे हम रोटी से बड़ा या थोड़ा सा ठीक बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लोइयाँ काट ली हैं, थोड़ा सा सूखा आटा डालकर चकई बनाएंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे और नॉर्मली जैसे रोटियाँ या पराठे बनाते हैं वैसे ही हम बनाएंगे। थोड़ा सा मोटा हमें बनाकर लेना है, सूखा आटा डालकर इसे सर्कल में बेल लेना है।
तो एक और तरीका बताने वाली हूँ जिसे अब इस पराठे को बना सकते हैं। काफ़ी टेस्टी लगता है इसे बनाया और मेरे घर वालों को दिया, उन्हें काफ़ी पसंद आया। तो इस तरीके से कुछ नया ट्राई करना तो बनता है। तो ये देखिए इसकी थिकनेस। तो इसी तरीके से मैं एक और पराठा बनाऊंगी, फिर हम साथ में ही सारे पराठों को सेक लेंगे, क्योंकि आपको पता है कि मैं सुबह ही नाश्ते में ही जो चीज़ें बनाती हूँ वही आपके साथ शेयर करती हूँ, कुछ अलग से नहीं बनाती हूँ। वैसे भी दिवाली की कुछ मैंने फरहारी बनाई और शेयर की है, अभी तक आपने नहीं देखी तो ज़रूर जाकर budget ki rasoi पर देखें। यहाँ पर मैं इसे तिनकोन पराठे की तरह अच्छे से बेल लूँगी, सूखा आटा लगाकर। ये आराम से बेल उठता है। थोड़ा सा साइड में देख रहे होंगे तो फटता है, तो अगर आपको थोड़ा सा अगर इस तरीके से ना फटे, एकदम भी प्लेन हो, तो थोड़ा सा यहाँ पर आप इसे हाथों से दबा दें अच्छे से और ये लीजिए। तो इस तरीके से हमें सारे पराठे बेल लेना है और गरम तावे पर इसे घी लगाकर अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो बहुत ही ये टेस्टी लगता है और कोई बता ही नहीं सकता कि आपने इसे कैसे बनाया है, छाछ इसमें इस्तेमाल किया है, किसी को अंदाज़ा भी नहीं लगेगा। तो I hope आपको ये recipe पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो अभी तक वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही कमाल की नई नई recipe मैं अपने budget ki rasoi पर लाती रहती हूँ, जिसे बनाना तो आसान है, आपके काम भी इजी हो जाते हैं। कुछ नया ट्राई करना तो बनता ही है। तो इस तरीके की नई नई recipe आपके साथ शेयर करती हूँ, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। तो इसी तरीके से हम तिनकोन पराठे को भी अच्छे से सेक लेंगे और इसे भी घी या तेल लगाकर जो भी आप खाना पसंद करते हैं लगाकर अच्छे से सेक लीजिए। और ये लीजिए, इसे आप बच्चों के टिफ़िन में या बड़ों के लिए नाश्ते में दे सकते हैं। बच्चे वैसे छाछ पीना पसंद नहीं करते, तो इस तरीके से बनाएंगे तो उन्हें काफ़ी पसंद आएगा। तो ये देखिए हमारा पराठा बनकर तैयार हो गया है। आप इस पराठे को चाहे चटनी के साथ इंजॉय करें या सॉस के साथ बच्चों के लिए दें या दही के साथ, ये काफ़ी टेस्टी लगता है। तो ये देखिए बहुत ही झटपट से बनकर तैयार होता है, जैसे नॉर्मली हम पराठे बनाते हैं उसी तरीके से, लेकिन कुछ अलग तरीके का नाश्ता मिलता है तो काफ़ी खाने वाले को भी पसंद आता है। और जो बनाते हैं रोज़ के बोरिंग से नाश्ते से बोर हो जाते हैं बना बना कर, वही पोहा वही खिचड़ी, तो इस तरीके का नाश्ता तो बनाना बनता है। तो देखिए कितना सॉफ्ट एकदम मुलायम बना हुआ है। इसे मैं तोड़कर भी आपको दिखा रही हूँ, काफ़ी ये टेस्टी लगता है। I hope आपको मेरी ये recipe पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। मैं चल रही हूँ एंजॉय करने, आप भी बनाइए और कमेंट कीजिए कि आपकी ये recipe कैसी बनी। फिर मिलते हैं एक नई recipe में।